Hello students, welcome to Padho India. आज हम करेंगे क्लास सेकंड की वर्कशीट नंबर दस, वीक है टू, और यहाँ पर इसकी थीम दी गई है फ्लावर्स एंड फ्रूट्स, फूल और फल। चलिए पढ़ते हैं एक छोटी सी कहानी जिसका नाम है पौधों की देखभाल। रविवार का दिन था। आसिफ के पापा की छुट्टी थी। उन्होंने सोचा कि आज अपने घर में लगे पौधों की देखभाल की जाए। उन्होंने आसिफ को इसके बारे में बताया। आसिफ को ये सुझाव पसंद आया। वह बोला, पिताजी मैं भी इस काम में आपकी सहायता करूंगा। पिताजी ने पौधों की कटाई छटाई की और आसिफ क्यारियों से घास उखाड़ने और पौधों में पानी डालने में उनकी मदद करने लगा। जब आसिफ गुलाब के पौधे के पास पहुंचा तो उसका ध्यान गुलाब के फूल पर बैठी छोटी सी मधुमक्खी पर गया। उसे देखकर वह थोड़ा डर गया। पिताजी ने उसे समझाया कि उसे डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये कीट पतंगे बेवजह किसी को नुकसान नहीं पहुंचाते हैं। आसिफ ने पूछा, पिताजी यह मधुमक्खी फूल पर क्यों बैठी है? पिताजी ने कहा, मधुमक्खियां फूलों से रस चूसकर उससे शहद बनाती हैं। अच्छा, फिर तो ये हमारे लिए बड़ी लाभदायक हैं। लाभदायक का मतलब होता है फ़ायदेमंद, यानी इन मधुमक्खियों से हमें बहुत सारा फ़ायदा मिलता है, ये आसिफ ने कहा। उसने कहा, पिताजी फिर तो ये मधुमक्खियां वहाँ जाती होंगी जहाँ ज़्यादा संख्या में फूल खिले हों। आसिफ ने फिर अपने पापा से कहा कि पापा इसका मतलब तो ये है कि जहाँ पर ज़्यादा फूल खिले होते होंगे ये मधुमक्खियाँ वहीं जाती होंगी। अब देखिए बच्चों, यहाँ पर एक मधुमक्खी है जिसका नाम बिन्नी है और यहाँ पर फूलों की संख्या दे रखी है। हमें बताना है कि ये मधुमक्खी सबसे ज़्यादा फूलों के पास जाएगी तो वो कौन सा संख्या होगी जिस पर वो जाएगी, और सबसे ज़्यादा फूलों वाली संख्या पर हमें गोल का निशान लगाना है। यहाँ पर देखिए पंद्रह, बारह, तेईस और आठ, इसमें सबसे ज़्यादा फूल तेईस वाली संख्या पर होंगे, हमने इसमें गोला लगा दिया है। दूसरे में देखिए अठारह, बत्तीस, सत्ताईस और चौदह, बत्तीस ज़्यादा फूल हैं तो हमने इस पर गोला लगा दिया है। फिर देखिए चवालीस, बाईस, बीस और सत्रह, इसमें चवालीस सबसे ज़्यादा फूलों की संख्या है, हम इस पर गोला लगाएंगे। और इसमें देखिए उन्नीस, तैंतीस, उनतीस और पचास, सबसे ज़्यादा फूलों की संख्या पचास में होगी तो हमने यहाँ पर गोला लगा दिया है। बच्चों यहाँ पर हमारी ये वर्कशीट ख़त्म होती है। अन्य विषयों की वर्कशीट के उत्तर के लिए आप हमारे चैनल Padho India को सब्सक्राइब ज़रूर करें।